अगर आप Tarot में Occult में अपना करियर बनाना चाहते हैं या फिर अदरवाइज भी आपका इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। अपनी इस जर्नी को कैसे आप फर्दर लेकर जा सकते हैं ये भी इस कोर्स में कवर्ड है। और अगर इसी से ही रिलेटेड कोई भी डाउट आपके मन में है, आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं। एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और इस वीडियो में सभी साइंस के साप्ताहिक राशिफल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो Tarot Reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। Aries, आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द वर्ल्ड। द वर्ल्ड का कार्ड सबसे पहली चीज़ आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड किसी भी एक्टिविटी के होने की या फिर उसके ऊपर फोकस करने की बात करता है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आप out of the country travel कर रहे हैं इस वीक, या फिर इसी से रिलेटेड कोई सोच, कोई प्लानिंग आपके मन में चल रही है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप ग्लोबल मार्केट को एक्सप्लोर करना चाह रहे हैं, आप अपने वर्क को इंटरनेशनल लेकर जाना चाह रहे हैं, या फिर अगर आपके इंटरनेशनल क्लाइंट्स हैं आप उनसे ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं या फिर उनसे आपकी ज़्यादा इंटरेक्शंस हो रही हैं। और ये कार्ड कहीं किसी फेज़ के कंप्लीट होके नए फेज़ के शुरू होने की भी बात करता है, या फिर मैं ऐसा भी कह सकती हूँ एंडिंग बिगनिंग को भी रिप्रेजेंट करता है। और इसी से रिलेटेड भी कोई भी चीज़ आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह सकती है। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आप पुराने काम करने के तरीके को छोड़कर नए काम करने के तरीके को अपनाना चाहते हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई प्रोजेक्ट बहुत टाइम से आपका चल रहा था, इस वीक एंड हो रहा है और एक नई बिगनिंग या फिर नया प्रोजेक्ट या तो हो रहा है, या फिर अगर नया नहीं भी शुरू हो रहा है तो पुराना कहीं कंप्लीट होता हुआ दिख रहा है, क्योंकि ये कार्ड कहीं किसी चीज़ के कंप्लीट होने को भी रिप्रेजेंट करता है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप नई टीम के साथ कनेक्ट कर रहे हैं। अगेन देखिए, जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने कहा एंडिंग बिगनिंग रहती हुई दिख रही है, या फिर किसी चीज़ के या किसी फेज़ के एंड होके नए फेज के शुरू होने की भी बात करता है। सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे और ओवरऑल के लिए हो सकता है जो भी आप काम कर रहे हैं एक पॉजिटिविटी रह रही है, एक हैप्पीनेस आप फील कर रहे हैं, कहीं आपको काफ़ी अप्रिसिएशन रिकग्निशन भी जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं उनसे मिलता हुआ दिख रहा है। और फिर से देखिए एक चीज़ बोलूँगी कि ज़्यादा आप आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड या फिर जो भी एरिया में आप हैं उसके बाहर कनेक्ट करते हुए दिख रहे हैं, उसके बाहर आपके अगेन मैं कहूँगी कनेक्शंस बनते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द सन का कार्ड है।
The sun tarot में one of the best card card होता है और कहीं ये card overall happiness, joy, success, victory, you know इन्हीं सब चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है। तो अगर हम ओवरऑल देखें तो ओवरऑल ही ये वीक आपका काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है, क्योंकि प्रोफेशनल फ्रंट के लिए द वर्ल्ड का कार्ड भी पॉजिटिव एनर्जीज की बात करता है और पर्सनल फ्रंट के लिए द सन का कार्ड तो फिर से कहूँगी एक हैप्पीनेस, एक जॉय की बात करता है। अब देखिए, जब सुबह सन आता है तो अंधेरा गायब होता है। पीछे किसी भी चीज़ को लेकर कंफ्यूज हो रहे थे, डायरेक्शनलेस फील कर रहे थे, समझ में नहीं आ रहा था क्या करें, वो एकदम से चीज़ आपकी ख़त्म होती हुई दिख रही है, एकदम से क्लैरिटी आती हुई दिख रही है। पीछे किसी भी चीज़ के लिए एफर्ट कर रहे थे, मेहनत कर रहे थे, उसी से रिलेटेड सक्सेस मिलती हुई दिख रही है, क्योंकि ये कार्ड वेकेशन को भी रिप्रेजेंट करता है। कुछ के लिए हो सकता है वेकेशन पे जा रहे हैं, वेकेशन प्लान कर रहे हैं और सन कहीं एक नए दिन की शुरुआत भी करता है। तो हो सकता है किसी चीज़ को लेकर एक नई शुरुआत हो रही है, नई बिगनिंग हो रही है, या फिर कोई नई चीज़ आप खरीद रहे हैं, नई कोई चीज़ आपकी लाइफ में आ रही है। अब देखिए, अनगिनत सिनारियोज रह सकते हैं और बहुत सारे लोग देख रहे हैं, तो सबके लिए ये नई बिगनिंग अगर हो रही है तो किसी भी लेवल पे हो सकती है। ओवरऑल के लिए happiness, joy, satisfaction, victory, success आपके पर्सनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए बी स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है स्वीट रिजल्ट अवेट। तो देखिए, ये कार्ड भी कहीं एक किसी भी चीज़ के लिए पीछे, अगेन मैं कहूँगी आपने एफर्ट किया, मेहनत करा, उसके एक स्वीट रिजल्ट, उसके एक स्वीट आउटकम के आपको मिलने की बात करता है। हम सब लोग जानते हैं कि बीज हार्डवर्क को रिप्रेजेंट करती हैं, पेशेंस को रिप्रेजेंट करती हैं। तो फिर से कहूँगी, किसी भी चीज़ के लिए बड़ा आपने सब्र रखा और सब्र के साथ इनफैक्ट कहूँगी मेहनत करी, तो उसका एक पॉजिटिव रिजल्ट आपको मिलता हुआ दिख रहा है। और गाइडेंस के तौर पे अगर हम ये कार्ड देखें तो ये कार्ड आपको यही कह रहा है, आप हार्ड वर्क करते रहें, पेशेंस रखें, जो भी चीज़ पे आप फोकस करें डेफिनेटली आपको एक पॉजिटिव रिजल्ट उसमें मिलेगा। एंड Astrology से आप लोगों के लिए एक्वेरियस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue, indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था Aries आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आप लोगों के साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Taurus आप लोगों के लिए देखें ये कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है नाइट ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स। और ये कार्ड देखिए मूवमेंट को रिप्रेजेंट करता है, कहीं शिफ्ट को रिप्रेजेंट करता है, ट्रैवल को भी रिप्रेजेंट करता है।
और इस वीक ये कार्ड आप लोगों के लिए रिवर्स है, तो कहीं इसी से ही रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज मसले रह सकते हैं। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं, आपके ट्रैवल प्लान्स डिले हो रहे हैं, या फिर अगर आप अपने व्हीकल से ट्रैवल कर रहे हैं तो व्हीकल में कुछ इश्यूज मसले हो रहे हैं। अब देखिए रीज़न सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन ट्रैवल से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज मसले रह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी सिचुएशन में, किसी चीज़ में आप बहुत अटका हुआ महसूस कर रहे हैं, आपको लग रहा है कि बस you know immediately आप इस सिचुएशन में से निकल जाएं। आप निकलने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन निकल नहीं पा रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है change of place, change of residence. Residence तो मैं नहीं कहूँगी क्योंकि ये आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए है, but change of office, change of job, change of team, या फिर किसी भी तरीके के चेंजेस आप चाह रहे हैं और कहीं वो चेंजेस नहीं हो रहे हैं या फिर चेंजेस से रिलेटेड इश्यूज मसले रह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है आप अपने वर्क प्लेस पे कम्यूट करते हैं, उससे रिलेटेड इश्यूज मसले हो रहे हैं। तो देखिए फिर से मैं क्लियर कर दूं, ब्रॉडर लेवल के लिए मूवमेंट, ट्रैवल, शिफ्ट, चेंजेस से रिलेटेड इश्यूज मसले रह सकते हैं और इसी वजह से या फिर अदरवाइज भी एक रेस्टलेसनेस, एक एंग्जाइटी आप महसूस कर सकते हैं। थोड़े से इम्पल्सिव आप हो सकते हैं, थोड़ी सी जल्दबाजी आप कर सकते हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट या तो काफ़ी लो है या फिर over you know enthusiastic excited हो रहे हैं किसी चीज़ के लिए। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि थोड़ा सा अगर आप पेशेंस रखते हैं, थोड़ा सा सरेंडर मोड में रहते हैं और जो भी सिचुएशन है उसके लिए एक्सेप्टेंस अगर लाते हैं तो इस वीक की एनर्जीज़ को बेहतर करेंगे। नहीं तो Knight of Wands is not a negative card, but yes एक रेस्टलेसनेस, एक एंग्जाइटी रह सकती है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एट ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड है। ये भी कार्ड देखिए मूवमेंट के रिस्ट्रिक्ट होने की बात करता है। तो कहीं किसी लेवल पे फिर से मैं कहूँगी प्रोफेशनल पर्सनल दोनों ही फ्रंट्स के लिए मूवमेंट रिस्ट्रिक्ट हो रही है, यानी कि किसी सिचुएशन में से आप बाहर निकलना चाह रहे हैं और हो सकता है उस सिचुएशन में आप अटका हुआ महसूस कर रहे हैं। और दोनों ही फ्रंट्स में आप अपने एफर्ट्स कर रहे हैं। पर्सनल फ्रंट में कहीं किसी लेवल पे आप निकलते हुए दिख रहे हैं, या मैं ऐसा कह सकती हूँ कि पीछे आप बहुत ज़्यादा स्टक महसूस कर रहे थे, आपकी एक हेल्पलेस एनर्जीज थी, होपलेस एनर्जीज थी, आपको समझ में नहीं आ रहा था इस सिचुएशन में क्या करें। ऐसे लग रहा था जैसे you know आंखों पे पट्टी बंधी हुई है, आप चीज़ों को क्लियरली देख नहीं पा रहे हैं, विजिबिलिटी नहीं है और क्लियरली आप समझ भी नहीं पा रहे हैं चीज़ों को। तो कुछ ऐसी सी एनर्जीज़ पीछे रह रही होंगी और कहीं एक अकेलापन भी हो सकता है आप महसूस कर रहे हैं। और इस वीक इन्हीं एनर्जीज़ में से आप बाहर निकलना चाह रहे हैं, निकलने की एक कोशिश रह रही है। और देखिए जब हम ऐसी एनर्जीज़ में होते हैं तो किसी लेवल पे चीज़ें बेहतर होती हैं, क्योंकि कितनी बारी हम एक्सेप्ट ही नहीं करते हैं कि भाई हमारी सिचुएशन ऐसी है जिसमें हमें एक्शन इनिशिएटिव्स लेने की ज़रूरत है। हम कहीं विक्टिम कॉन्शियसनेस वाली एनर्जीज़ में रहते हैं या फिर you know हम फिर से मैं कहूँगी कि समझ ही नहीं पा रहे होते हैं कि भाई चीज़ें किस डायरेक्शन में जा रही हैं, हमें इसमें क्या एक्शन इनिशिएटिव लेना चाहिए। तो कहीं इस वीक मुझे लग रहा है कि आप उसमें से निकलते हुए दिख रहे हैं, निकलने की कोशिश कर रहे हैं। अब देखिए, कुछ के लिए जब मैंने कहा कि पीछे ऐसी सिचुएशन थी, वो ये भी हो सकती है कि जो वीक आ रहा है उसकी स्टार्टिंग में ऐसी एनर्जीज हैं and by the end of this that week और द कमिंग वीक आप उसमें से बाहर निकल रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है काफ़ी टाइम से ये सिचुएशन चल रही है और इस वीक आप उसमें से बाहर निकलने की कोशिश कर रहे हैं। तो यस, इसी से ही रिलेटेड चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए पिग स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है यूज़ योर माइंड वाइजली। बहुत क्लियर मैसेज है Taurus कि अपने माइंड को, अपने लॉजिक को, अपने इंटेलेक्ट को बहुत ही समझदारी के साथ बहुत ही वाइजली यूज़ करें। कितनी बारी होता है ना Taurus, हम किसी एक चीज़ पे या ओवरऑल ही अपनी ही थिंकिंग में अटक से जाते हैं। अटक is actually not the right word, अड़ जाते हैं। हमें लगता है बस यही सही है, हमें यही करना है, हमें यही चाहिए। जब हम ऐसी एनर्जीज में होते हैं, हम बाकी अपने ऑप्शंस, बाकी जो अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं, बाकी जो और you know scenarios रह सकते हैं, उसको नहीं देख पाते हैं और ऐसे में हम अच्छी चीज़ों को भी मिस करते हैं। तो एक चीज़ मैं आपको कहूँगी, फ्लेक्सिबिलिटी रखें, अड़े ना किसी भी चीज़ पे और बहुत वाइजली आप डिसीजंस और चॉइसेस लें। Astrology से आप लोगों के लिए मार्स प्लैनेट का कार्ड है। इसके हिसाब से रेड, मैरून, रस्ट से रिलेटेड जो भी कलर्स हैं आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए जेमिनीज आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है थ्री ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स। सबसे पहली चीज़, ये कार्ड टीम वर्क में काम करने की बात करता है या फिर जो भी लोग हमारी लाइफ में हैं उनके साथ कॉन्क्रीट डिस्कशंस, कॉन्क्रीट लेवल पे बातचीत करने की बात करता है। When I से कॉन्क्रीट मतलब जो भी बातचीत हम कर रहे हैं उसका पर्पस फन, मज़ा, मस्ती नहीं है, उसमें कुछ बहुत एक कॉन्क्रीट डिस्कशन का टॉपिक है या फिर किसी सीरियस तो मैं नहीं कहूँगी, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट भी नहीं, मतलब हाँ कोई ऐसा मुद्दा है जिस पे वाकई में डिस्कशन चाहिए तो उसके लिए मिल रहे हैं, उसके लिए बात कर रहे हैं। तो इस चीज़ को भी ये कार्ड रिप्रेजेंट करता है और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि ये कार्ड रिवर्स है तो इसी से ही रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज, मसले रह सकते हैं।
फॉर एग्जाम्पल, जिनके साथ भी आप डिस्कशंस कर रहे हैं, कहीं आपके और उनके व्यूज़ नहीं मैच कर रहे हैं, और अगर टीम वर्क के साथ काम कर रहे हैं या फिर आपका प्रोजेक्ट या जो भी आप काम कर रहे हैं उसमें टीम इन्वॉल्व है, तो उनके साथ कहीं गोल्स अलाइन नहीं हो रहे हैं, कहीं वो एक कोऑर्डिनेशन नहीं हो रहा है। और इनफैक्ट देखिए, जो भी हम काम कर रहे होते हैं हमें बाकी लोगों की ज़रूरत पड़ती है, चाहे डायरेक्टली चाहे इनडायरेक्टली, तो उसमें भी छोटे मोटे इश्यूज मसले रह सकते हैं। So three of pentacles is not a negative card, तो कुछ भी गलत नहीं होता हुआ दिख रहा है, लेकिन ये लाइफ है, कभी-कभी तो चीज़ें बड़ी स्मूथ चलती हैं, कभी-कभी छोटे-मोटे you know अड़चने होती हैं, और कभी-कभी जो भी लोग होते हैं उनके साथ उस तरीके से हमारा एक या तो कनेक्शन नहीं बन पाता है, या फिर व्यूज़ नहीं अलाइन होते हैं, गोल्स नहीं अलाइन होते हैं, या डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होता है, तो इस तरीके की एनर्जीज इस वीक रह सकती हैं। क्योंकि ये पेंटिकल्स का भी कार्ड है, अगेन रिवर्स है, तो मनी पैसे से रिलेटेड भी छोटे-मोटे इश्यूज रह सकते हैं। अब विदिन भी रह सकते हैं, यानी कि जो लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, आपके और उनके बीच में कुछ पैसे को लेकर मुद्दा रह रहा है, टॉपिक रह रहा है जिस पे डिस्कशंस कर रहे हैं, इश्यूज हो रहे हैं, या फिर जितना प्रॉफिट आपने एक्सपेक्ट किया आपको ऐसे लग रहा है कि भाई वो प्रॉफिट आपको नहीं मिलेगा, या पेमेंट डिले हो रही है, तो सिंपली you know इस तरीके की चीज़ें रह सकती हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द एम्प्रेस का कार्ड है। The Empress is one of the best cards in the deck, और ये कार्ड कहीं लग्जरी की बात करता है, कंफर्ट की बात करता है, और पर्सनल फ्रंट में कुछ ऐसा ही रहता हुआ दिख रहा है। अब देखिए, ये फिर से मैं कहूँगी सबके लिए डिफर करेगा। अगर आप वेकेशन पे जा रहे हैं तो हो सकता है कि बहुत ही एक कंफर्टेबल लग्जूरियस सा रिजॉर्ट में आप रह रहे हैं, जहाँ पे नेचर अपने प्राइम पे है, बहुत ही ब्यूटीफुल you know sceneries हैं, बहुत ही ब्यूटीफुल एम्बियंस है, तो इस तरीके की एनर्जीज़ हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप अपने घर को अगर रेनोवेट करना चाह रहे हैं तो बहुत आप ब्यूटीफाई करते हुए दिख रहे हैं, बहुत आप एक्सपेंसिव चीज़ें उसके लिए ख़रीदते हुए या यूज़ करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए, ये दो सिर्फ एग्जाम्पल हैं कि कैसे एक कंफर्ट लग्जरी रह सकती है। और मैंने अभी कहा कंफर्ट, तो जो भी काम आप कर रहे हैं ना, बड़ा कंफर्टेबल आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए, एम्प्रेस Tarot में मदर हैं और फेमिनिन एनर्जीज को रिप्रेजेंट करते हैं, तो कहीं जो भी इंसान आपके पर्सनल फ्रंट में है वो मेल भी हो सकते हैं, फीमेल भी हो सकते हैं, जो बड़े लविंग हैं, केयरिंग हैं, नर्चरिंग सी एनर्जीज हैं, या फिर एक मदरली सा उनका नेचर है, उनके साथ आपका ज़्यादा इंटरेक्शंस हो रही हैं, ज़्यादा बातचीत हो रही हैं, उनके लिए आप बहुत एक लव केयर प्यार मोहब्बत महसूस कर रहे हैं, या फिर उनकी तरफ से आपको बहुत एक लव केयर प्यार मोहब्बत मिल रहा है। तो नटशेल में पर्सनल फ्रंट से रिलेटेड बहुत ब्यूटीफुल एनर्जीज हैं। I don't know इस कार्ड को कितना देख पा रहे हैं। इस कार्ड में यहाँ पे हार्ट बना है, हार्ट के अंदर वीनस का साइन है, तो कहीं एक बहुत प्यार मोहब्बत वाली भी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। पीछे किसी भी चीज़ को लेकर अगर आप बहुत एफर्ट कर रहे थे, मेहनत कर रहे थे, तो ये कार्ड कहीं पॉजिटिव आउटकम, पॉजिटिव रिजल्ट की भी बात करता है और ऐसा भी आपके पर्सनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है।
एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए बीवर स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है ले अ सॉलिड फाउंडेशन। तो जो भी करें ना सरफेस लेवल पे ना करें या फिर सिर्फ करने के लिए ना करें, आपका फोकस होना चाहिए कि बहुत एक सॉलिड तरीके से करना है और बेस स्ट्रांग होना चाहिए, कहीं उसकी फाउंडेशन बहुत स्ट्रांग होनी चाहिए, इसका ज़रूर आप ख्याल रखें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए स्कॉर्पियो साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ जो भी समुद्र के होते हैं रंग, सी ग्रीन, सी ब्लू, वो आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है four of wands. Four of wands overall के लिए अगर हम देखें तो बहुत एक हैप्पी एनर्जीज की बात करता है, इनफैक्ट एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट की बात करता है जो कि इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। अब रीज़न सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन इस कार्ड के हिसाब से देखें तो पॉजिटिव चेंजेस आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह सकते हैं और कहीं टीम वर्क के साथ आप काम करते हुए दिख रहे हैं, कहीं एक टुगेदरनेस रहती हुई दिख रही है आपके वर्क फ्रंट पे। बहुत अगेन मैं कहूँगी अपने गोल मकसद को लेकर मोटिवेटेड रहते हुए दिख रहे हैं। अब सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सब कैंसेरियंस के लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि चेंज ऑफ जॉब अगर आप करना चाह रहे थे उससे रिलेटेड कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको मिल रही है, आप बहुत एक्साइटेड हो रहे हैं। अगर you know आप पीछे बहुत टाइम से ट्राई कर रहे थे या फिर आपने इंटरव्यू दिया था तो उसका एक पॉजिटिव आउटकम आपको मिल सकता है, आपको ऑफर आ सकती है। कुछ के लिए हो सकता है कि you know आप चेंज ही इस वीक कर रहे हैं या चेंज ऑफ प्रोजेक्ट है या चेंज ऑफ टीम है या you know change of office है, तो इस तरीके से कोई भी चेंजेस रह सकते हैं। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है अगर चेंजेस नहीं हैं तो जो भी काम आप कर रहे हैं उसमें जो भी लोग आपके साथ हैं उनके साथ बहुत एक कोऑर्डिनेशन रहती हुई दिख रही है, आप लोगों के गोल्स अलाइन हैं और सेम एक जोश, सेम एक एनर्जी लेवल्स रह रहे हैं। तो देखिए जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने कहा सबके लिए डिफरेंट सिचुएशन, सिचुएशन सिनेरियोज रहेंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि आप अपने कोलीग्स या टीम वर्क, टीम मेंबर्स के साथ कहीं ट्रैवल कर रहे हैं या फिर विद इन द सिटी ही आप लोग you know meetings किसी अच्छी जगहों पे कर रहे हैं जहाँ पे आप बहुत इंजॉय भी कर रहे हैं। तो ओवरऑल बहुत अच्छा ये वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड रहता हुआ दिख रहा है, पॉजिटिव चेंजेस रहते हुए दिख रहे हैं और ये चेंजेस सबके लिए डिफर करेंगे और कहीं ये पॉजिटिव चेंजेस बहुत एक happiness, joy, togetherness, enthusiasm, excitement लाते हुए दिख रहे हैं।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए पेज ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड है। तो देखिए दोनों ही वॉन्ड्स के कार्ड हैं, तो ओवरऑल ही एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट तो रह ही रहा है। प्रोफेशनल फ्रंट में तो मैंने आपको बताया, पर्सनल फ्रंट में कुछ के लिए हो सकता है कि ओवर एंथुजियास्टिक एक्साइटेड हो रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कहीं एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट थोड़ा सा लो रह रहा है, क्योंकि पर्सनल फ्रंट के लिए पेज ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड आप लोगों के लिए रिवर्स है। अब अगेन रीजन सब कैंसेरियंस के लिए डिफर करेंगे, लेकिन पेजेस Tarot में बच्चे होते हैं, तो कुछ के लिए हो सकता है कि या तो आपके पर्सनल फ्रंट में कोई यंग इंसान है या बच्चा है जिसको लेकर छोटे-मोटे इश्यूज मसले हो रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि कैंसेरियंस आप ही बच्चे बने हुए हैं, यानी कि आपकी ही बच्चे वाल, बच्चों वाली एनर्जीज हैं, आप इमेच्योर तरीके से चीज़ों को डील कर रहे हैं, और एक रेस्टलेसनेस, एंग्जाइटी भी पर्सनल फ्रंट में किसी चीज़ को लेकर रह सकती है। अब देखिए again page of wands is not a negative card, तो कुछ भी नेगेटिव नहीं हो रहा है। कितनी बारी तो बिना बात के ही हो जाती है, कितनी बारी you know past का कोई एक एक्सपीरियंस होता है उसके बारे में हम सोचते रहते हैं, और कैंसेरियंस आप लोग तो थोड़ा सा रहते भी पास्ट में हैं, बहुत इमोशनल होते हैं, तो हो सकता है कि आप चीज़ों को लेकर बहुत इमोशनल सेंटिमेंटल हो रहे हैं या फिर बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, उसकी वजह से एक रेस्टलेसनेस एंग्जाइटी हो रही है। किसी ईमेल, मैसेज, फ़ोन कॉल का अगर आप वेट कर रहे हैं तो इस वीक डिले हो सकता है। एंड इस कार्ड के हिसाब से मैं आपको यही बोलूँगी कि कोई नई चीज़ ना शुरू करें, क्योंकि ये कार्ड कहीं you know एक इमेच्योर एनर्जीज़ की बात करता है। ऐसे में क्या होता है, और एक और चीज़ ये कार्ड रिप्रेजेंट करता है, जोश में होश खोना। तो कहीं ऐसे में हम बहुत सारी चीज़ें एक साथ शुरू कर लेते हैं और फिर हमारा बीच में इंटरेस्ट ख़त्म हो जाता है, हम उसको कंटिन्यू नहीं कर पाते हैं। तो अगर आप हंड्रेड परसेंट श्योर ना हो तो उस काम को ना शुरू करें या उस काम में खुद को ना इन्वॉल्व करें, मैं ऐसा भी कह सकती हूँ। कोई बड़ा डिसीजन, कोई बड़ी चॉइस अगर आपने लेनी है तो किसी एक्सपीरियंशियल इंसान से बात करे बगैर ना लें। और अगर कोई बच्चा है जिसकी वजह से इश्यूज मसले हो रहे हैं तो थोड़ा सा सब्र रखें, पेशेंस रखें। इस वीक कोई बहुत you know बड़ा एक्शन इनिशिएटिव अगर बहुत इंपॉर्टेंट ना हो, बहुत ज़रूरी ना हो तो ना लें। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए सेट हेल्दी बाउंड्रीज़ का कार्ड है। तो देखिए जो मैंने आपको कहा, कहीं इनडायरेक्टली ये कार्ड भी उसी चीज़ को और ज़्यादा कंफर्म करता है कि बहुत अपने आप को फ्रीली हर चीज़ में इन्वॉल्व ना करें, फ्रीली हर चीज़ में पार्टिसिपेट ना करें, एक हेल्दी बाउंड्री ज़रूर मेंटेन करें। आप अच्छे से सोच लें, समझ लें कि भाई वाकई में इस चीज़ की ज़रूरत है, तब तो आप खुद को उसमें इन्वॉल्व करें या फिर पार्टिसिपेट करें। हाँ, हालांकि प्रोफेशनल फ्रंट में आप कर सकते हैं, क्योंकि प्रोफेशनल फ्रंट में तो है ही पार्टिसिपेशन का कार्ड, लेकिन पर्सनल फ्रंट में आपने थोड़ा सा सोचना है, समझना है। फ्रीली किसी भी चीज़ में इन्वॉल्व करने से पहले, खुद को फ्रीली किसी भी चीज़ में पार्टिसिपेट करने से पहले नटशेल में एक हेल्दी बाउंड्री ज़रूर बनाएं आप। एंड Astrology से आप लोगों के लिए द मून का कार्ड है। इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे।
तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लियोस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है क्वीन ऑफ कप्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में चीज़ों को लेकर, लोगों को लेकर, सिचुएशंस को लेकर आप काफ़ी इमोशनल सेंटिमेंटल हो रहे हैं। आप दिल से ज़्यादा दिमाग से कम काम लेते हुए दिख रहे हैं। आपके मूड स्विंग्स हो सकते हैं और बहुत एक हैप्पी जॉयफुल एनर्जीज नहीं रहती हुई दिख रही हैं। क्योंकि यहाँ पे क्वीन का कार्ड है, कुछ लियोस के लिए ये भी हो सकता है कि कोई फीमेल है आपके प्रोफेशनल फ्रंट में या मेल भी हो सकते हैं जिनकी फेमिनिन एनर्जीज हैं वो बहुत इमोशनल हो रहे हैं, आपकी उनके साथ ज़्यादा इंटरेक्शंस हो रही हैं और उनकी इमोशंस कहीं आपको भी पास ऑन हो रही हैं या फिर उनकी वजह से आप बहुत इमोशनल हो रहे हैं। तो देखिए कुछ भी हो सकता है, बट ओवरऑल के लिए फिर से मैं कहूँगी आप बहुत ज़्यादा सेंटिमेंटल होकर चीज़ों को करते हुए दिख रहे हैं। और जब भी भी प्रोफेशनल फ्रंट में ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि थोड़ा सा हार्ट और माइंड का बैलेंस ज़रूर रखें, क्योंकि देखिए ऐसे में कहीं हम प्रोफेशनल एटीट्यूड खोते हैं और फिर हम राइट डिसीजंस, राइट चॉइसेस नहीं ले पाते हैं। प्रोफेशनल फ्रंट में एक प्रोफेशनल एटीट्यूड रखना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इस चीज़ का ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टेम्परेंस रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि कहीं एक बैलेंस नहीं आप मेंटेन कर पा रहे हैं। किसी चीज़ को या तो आप ज़रूरत से ज़्यादा कर रहे हैं या फिर ज़रूरत से कम कर रहे हैं। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सब लियोस के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी खास चीज़ को लेकर आप बहुत ज़्यादा यानी कि ज़रूरत से ज़्यादा एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, एफर्ट कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है आप बिल्कुल भी नहीं ले रहे हैं और कुछ के लिए हो सकता है कि आप ओवर इमोशनल हो रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है बिल्कुल इमोशनल नहीं हो रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर मुझे मैंने सिर्फ आपको दो सिनेरियोज बताए, या फिर मैं कहूँगी दो एग्जाम्पल्स दिए, सबके लिए डिफरेंट सिचुएशन सर्कमस्टांसेस रहेंगे। और कहीं देखिए ये कार्ड ये भी कहता है जो भी आप चाहते हैं पर्सनल फ्रंट में, आपका गोल है, आपका मकसद है, उसी से रिलेटेड आप डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें ट्राई कर रहे हैं, इनफैक्ट डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों को कंबाइन कर रहे हैं अपने डिज़ायर्ड आउटकम को पाने के लिए, और कहीं वो एक डिज़ायर्ड आउटकम को आप नहीं पा पा रहे हैं जितने भी आप एक्सपेरिमेंट्स कर रहे हैं, जितनी भी आप कोशिश कर रहे हैं। तो देखिए temperance is not a negative card, just ये रिवर्स है तो जो भी आप कर रहे हैं उससे रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज मसले रह सकते हैं या फिर इन्हीं एनर्जी से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज मसले रह सकते हैं। कहीं आप एक पीस मेंटेन करना चाह रहे हैं, सुकून आपके लिए बहुत अहम रह रहा है, लेकिन कहीं उस सुकून, उस पीस को भी उस तरीके से आप नहीं अचीव कर पा रहे हैं। और जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि एक बैलेंस्ड एनर्जीज़ के साथ आप चीज़ों को करें, यानी कि सबसे पहली चीज़ आप बैलेंस मेंटेन करें, क्योंकि जब तक आप किसी भी चीज़ में ओवर या फिर लेस एफर्ट करेंगे या किसी भी तरीके की इन्वॉल्वमेंट, किसी भी तरीके का आपकी तरफ से एक एनर्जीज रहेंगी, तब तक आप अपने डिज़ायर्ड गोल को नहीं अचीव कर पाएंगे। तो फिर से कहूँगी, बैलेंस रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, अपने गोल अपने मकसद पे फोकस करना बहुत इंपॉर्टेंट है और इस वीक में थोड़ी सी पेशेंस भी अगर आप रखेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। ऐसा करेंगे इस वीक की एनर्जीज़ को बेहतर करेंगे, नहीं तो फिर थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं। फिर से रिपीट करूंगी कि दोनों ही कार्ड्स नेगेटिव नहीं हैं, तो कुछ भी गलत नहीं होता हुआ दिख रहा है, बट you know बहुत पॉजिटिव भी नहीं होता हुआ दिख रहा है। यहाँ पर जो भी आप कर रहे हैं उसी से रिलेटेड बहुत ही माइनर इमोशनल लेवल पे, सेंटिमेंटल लेवल पे या फिर अदरवाइज भी इश्यूज मसले रह रहे हैं। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस से आप लोगों के लिए नाइटिंगेल स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है love is all around you. तो देखिए इस कार्ड के, सॉरी, इस कार्ड के दो तीन मतलब हैं। लव इज अराउंड यू सबसे पहली चीज़ कहता है कि अगर आप अनलव्ड महसूस कर रहे हैं, यानी कि आपको ऐसे लग रहा है कि भाई जो भी आपके लव वन, लव्ड वन है वो आपको प्यार नहीं करते हैं, तो ये कार्ड आपको रिमाइंड करा रहा है या फिर बताना चाह रहा है कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कभी-कभी उस तरीके से इंसान नहीं एक्सप्रेस कर पाता है या करता है जिस तरीके से हम चाह रहे होते हैं, और हम अपने माइंड में एक स्टोरी बना लेते हैं, ऐसा समझने लगते हैं कि भाई वो हमें प्यार नहीं करते हैं। या एट टाइम्स ये भी होता है कि जिस इंसान से हम प्यार चाह रहे होते हैं, एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं, उससे तो नहीं मिल रहा होता, लेकिन बाकी बहुत सारे लोगों से मिल रहा होता है और इतना ज़्यादा हम उसी एक इंसान पे फोकस कर रहे होते हैं कि बाकी जो लोगों से प्यार मिल रहा होता है उसको हम नहीं देख पाते हैं। तो यहाँ पर मैसेज आपके लिए ये कि love is all around you. अगर उस इंसान से नहीं मिल रहा है जिससे आप चाह रहे हैं, that doesn't mean कि आपकी लाइफ में लव की कमी है या फिर कोई आपको लव नहीं करता है। एंड दूसरा मतलब इसका ये भी हो सकता है कि जो भी आप कर रहे हैं बहुत ही लविंग तरीके से करें, बहुत ही कंपैशनेटली करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Leo साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए वर्गोस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है थ्री ऑफ सोर्ड्स रिवर्स। ये कार्ड कहीं हर्ट की बात करता है, पेन की बात करता है, किसी लेवल पे किसी तरीके के एक तकलीफ भी होने की बात करता है। अब इस चीज़ को सुन के आप बिल्कुल भी परेशान ना हो, क्योंकि सबसे पहली चीज़ ये Weekly रीडिंग है। Weekly रीडिंग में बहुत बड़े मसले नहीं होते हैं, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है। दूसरी बात देखिए, ये माइनर आर्काना का कार्ड है जो कि बहुत माइनर चीज़ों की बात करता है। और तीसरी बात, ये कार्ड रिवर्स है, तो जो भी सिचुएशन रही हो पीछे, आप अगर परेशानी, तकलीफ़ अपने प्रोफेशनल फ्रंट में किसी भी चीज़ को लेकर महसूस कर रहे थे या फिर इस वीक की स्टार्टिंग में आप महसूस कर रहे हैं, कहीं उसमें से या तो आप खुद को बाहर निकाल रहे हैं, यानी कि आपकी तरफ से एफर्ट रह रहा है, या फिर समय के साथ चीज़ें फेड अवे हो जाती हैं, सिचुएशन सर्कमस्टांसेस हमें हील करते हैं, उस तरीके की एनर्जीज रह सकती हैं। जो भी हो, कहीं बहुत एक हैप्पी स्टेट ऑफ माइंड या फिर एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट नहीं रहती हुई दिख रही है। थोड़ा सा आप हो सकता है काफ़ी सेंसिटिव भी चीज़ों को लेकर हो रहे हैं, जहाँ पे छोटी-छोटी सी चीज़ें आपको बॉदर कर रही हैं, छोटी-छोटी सी चीज़ों को आप दिल पे लगा रहे हैं, छोटी-छोटी सी चीज़ों को लेकर आप हर्ट हो रहे हैं। और अगर ऐसा आप पाएँ वर्गोस तो इस चीज़ को ज़रूर चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए एक्सटर्नल फ्रंट में जो भी हो रहा हो उसको लेकर हम खुद को क्या बोलते हैं वो डिटरमिन करता है कि ये जो एक्सटर्नल फ्रंट में चीज़ हो रही है वो हमें कितना परेशान कर पाएगी। फॉर एग्जाम्पल, मेरा हाथ कट गया, अब अगर मैं इसी पे ही फोकस करती रहूँ और you know खुद को बार बार बोलूँ ओ my God दर्द हो रहा है, अब क्या होगा, कितना खून निकल रहा है, तो यकीन मानिए मुझे तकलीफ़ ज़्यादा होगी। और अगर मैं सोचूं यार ये तो लाइफ है, थोड़ा छोटा मोटा तो इस तरीके की चीज़ें रहती ही रहती हैं और इस पे इतनी अटेंशन ना दूं, यकीन मानिए मुझे उतना दर्द नहीं होगा। तो आप किस चीज़ पे फोकस कर रहे हैं, किस चीज़ पे अटेंशन दे रहे हैं, अपने माइंड में खुद के साथ क्या सेल्फ टॉक कर रहे हैं, वो बहुत बड़ा एक रोल प्ले करेगी कि आप कितनी जल्दी इस एनर्जी में से खुद को बाहर निकालते हैं या फिर आप कितना डीप इस एनर्जी में जाते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए थ्री ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि किसी चीज़ का इंतज़ार, किसी चीज़ का वेट या तो पर्सनल फ्रंट में रह रहा है या फिर जो भी आप कर रहे हैं आप करंट सिचुएशन को उतनी अहमियत नहीं दे रहे हैं, आप करंट सिचुएशन पे उतना फोकस नहीं कर रहे हैं, कहीं लॉन्ग टर्म गोल आप बनाते हुए दिख रहे हैं, फ्यूचर पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, कहीं जो भी आप you know इस वीक कर रहे हैं उसका एक मोटिवेशन, उसका एक रीज़न फ्यूचर में चीज़ें बेहतर हो जाएं या फिर आपके जो फ्यूचर के गोल्स हैं, लॉन्ग टर्म गोल्स हैं, वो ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। तो बहुत एक्टिव एनर्जीज़ नहीं हैं, एक पैसिव एनर्जीज़ हैं। जैसे कि मैंने पहले बताया कि आप किसी चीज़ का इंतज़ार हो सकता है कर रहे हैं, ये इंतज़ार सब वर्गोस के लिए डिफ़र करेगा। कुछ के लिए हो सकता है जो भी आप अपने पर्सनल फ्रंट में गोल को अचीव करना चाहते हैं उसके लिए राइट टाइम का वेट कर रहे हैं, या पीछे आपने बहुत एफर्ट करे और आप कहीं उनके रिजल्ट या आउटकम का वेट कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है सिंपली अपने किसी लव्ड वन या फिर किसी के भी फ़ोन कॉल, मैसेज, ईमेल का वेट कर रहे हैं। तो देखिए जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा ये इंतज़ार सबके लिए डिफ़र करेगा, तो या तो फिर से कहूँगी इंतज़ार कर रहे हैं या फिर फ्यूचर पे फोकस करते हुए करंट सिनेरियो में एक्शन इनिशिएटिव्स आप ले रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए काउ स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है the miracles are endless. तो मिराकल्स मैंने हमेशा कहा है उन्हीं लोगों के साथ होते हैं जो मिराकल और मैजिक में विश्वास रखते हैं। और यहाँ पे काउ स्पिरिट का कार्ड कहता है कि अनगिनत मिराकल्स हमारी लाइफ में हो रहे होते हैं। अगर हम ह्यूमन बॉडी को देखें ना, समझें, तो वो इन इटसेल्फ ही मिराकल है। तो ये जनरल रीडिंग है और Weekly रीडिंग है, तो बहुत बड़ी कोई चीज़ ना एक्सपेक्ट करें, लेकिन अगर आप डेफिनेटली मिराकल्स देखना चाहेंगे या फिर उसमें आप बिलीव करेंगे तो इस वीक आपको मिराकल्स दिख सकते हैं। या फिर यहाँ पर काउ स्पिरिट का कार्ड आपको ये भी मैसेज दे रहा है कि मिराकल्स आपकी लाइफ में आने वाले हैं, थोड़ा सा सब्र रखें, थोड़ी सी पेशेंस रखें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Virgo साइन का कार्ड है, इसके हिसाब से बेज ब्राउन कलर्स आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था वर्गोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएँ कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लिब्राज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है स्ट्रेंथ रिवर्स। और अगर इसके लिटरल मीनिंग को देखें तो स्ट्रेंथ रिवर्स का ऑपोजिट होता है वीक। तो हो सकता है कि प्रोफेशनल फ्रंट में किसी खास चीज़ को लेकर या फिर ओवरऑल ही थोड़ा सा वल्नरेबल, थोड़ा सा वीक आप महसूस कर रहे हैं। और ओवरऑल के लिए इस कार्ड के मतलब को देखें तो कोई चीज़ आपको बॉदर कर रही है और उसी से ही रिलेटेड एक फ्रस्ट्रेशन, एक गुस्सा, एक एंगर आप महसूस कर रहे हैं। अब देखिए रीज़न सबके लिए डिफर करेंगे, लेकिन ये कार्ड कहता है पीछे हो सकता है कि आप बहुत सब्र रख रहे थे, पेशेंस रख रहे थे, यानी कि you know बहुत टाइम से आपको वो चीज़ परेशान कर रही है, लेकिन आप उसको इग्नोर कर रहे थे या फिर आपको लग रहा था कि अच्छा चलो छोड़ो। बहुत ही कंपैशनेटली, बहुत लविंगली आप उसको डील कर रहे थे। और इस वीक आपको ऐसे लग रहा है कि बस अब आप अपने सब्र को, अपनी पेशेंस को कंट्रोल में नहीं रख सकते हैं। अब आप you know और ज़्यादा प्यार मोहब्बत से चीज़ों को नहीं डील कर सकते हैं। तो वो एक फ्रस्ट्रेशन जो अंदर बहुत टाइम से पनप रही थी मैं कहूँगी, या फिर बिल्डअप हो रही थी, वो बाहर निकलती हुई दिख रही है। एंड कहीं कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोई बहुत ही रफ, रॉ या फिर रूड इंसान है आपके प्रोफेशनल फ्रंट में, या तो आपकी उनके साथ ज़्यादा इंटरेक्शंस हो रही हैं या फिर आप ही थोड़े से रफ, रूड, रॉ अपने कोलीग्स, अपने कोवर्कर्स के साथ होते हुए दिख रहे हैं। और देखिए अगर ये आपकी एनर्जीज हैं तो मैं यही कहूँगी कि पेशेंस अगर नहीं रख पा रहे हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन कुछ भी ऐसा किसी को ना कहें जिसके लिए बाद में आप रिग्रेट करें, या फिर गुस्से में कोई एक ऐसा स्टेप, कोई एक ऐसा एक्शन ना ले लें, फिर से मैं कहूँगी जिसको लेकर आप बाद में परेशान हों। तो कैसे अपने गुस्से को आप राइट डायरेक्शन में डाइवर्ट करें। अब राइट डायरेक्शन गुस्से को डाइवर्ट करने की तो कुछ भी नहीं हो सक होती, लेकिन अपनी ऊर्जा को, अपनी एनर्जी को आप राइट तरीके से चैनलाइज करें, यानी कि अपनी बात कहें, अपने लिए स्टैंड रखें, लेकिन इस तरीके से कि आपके ऊपर बात ना आए या फिर कोई भी आपके ऊपर ना पिन पॉइंट कर पाए और आप भी परेशान ना हो। तो इन चीज़ों का थोड़ा बहुत ध्यान रखें और बहुत स्ट्रांगली, बहुत will power, determination के साथ चीज़ों को डील करें, क्योंकि अगर आपने हिम्मत हारी, आपने डिटर्मिनेशन नहीं रखी, will power नहीं रखी, तो फिर आप अपने गोल, अपने मकसद को नहीं अचीव कर पाएंगे और फिर से कहूँगी कि बाद में परेशान होंगे। तो छोटी-मोटी चीज़ों का ख्याल रखना बहुत इंपॉर्टेंट है इस वीक। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एट ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड है। अब इस कार्ड के एक दो मतलब होते हैं। कुछ लिब्रास के लिए हो सकता है कि किसी चीज़ को पर्सनल फ्रंट में, इनफैक्ट यहाँ पर कोई इंसान भी हो सकते हैं, कुछ के लिए सिचुएशन सर्कमस्टांसेस हो सकते हैं, कोई भी चीज़ हो सकती है, उसको या तो आप छोड़कर आगे बढ़ना चाह रहे हैं, नहीं आगे बढ़ पा रहे हैं, और कुछ के लिए हो सकता है कि आप पीछे छोड़कर आगे बढ़े और इस वीक आप वापस आ रहे हैं। अब देखिए, दोनों ही सिनेरियो में आपकी इमोशंस, फीलिंग्स अलग रहेंगी। अगर आप छोड़कर जाना चाह रहे हैं, नहीं छोड़कर जा पा रहे हैं, तो थोड़ा सा आप परेशान हो सकते हैं, और अगर आप छोड़कर गए वापस आ रहे हैं तो कहीं इमोशनली आप बेटर और अच्छा फील करते हुए दिख रहे हैं। अब ये चीज़ कोई भी हो सकती है, जैसे मैंने अभी बताया, कुछ के लिए कोई इंसान हो सकता है, कोई रिलेशनशिप, कोई कनेक्शन हो सकता है, कुछ के लिए कोई प्लेस हो सकती है, कुछ के लिए आपकी कोई आदत, बिहेवियर हो सकता है जिसको फॉर एग्जांपल आप छोड़ना चाहते हैं, नहीं छोड़ पा रहे हैं, या पीछे आपने छोड़ दिया, अब दोबारा से आप उसी तरीके से चीज़ों को कर रहे हैं। ये मैंने सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल बताया, कोई भी चीज़, इंसान, रिलेशनशिप, कनेक्शन हो सकता है। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस से आप लोगों के लिए डव स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है बी पीस। और मुझे लगता है ये कार्ड ना आपको ज़्यादा प्रोफेशनल फ्रंट के लिए एक गाइडेंस दे रहा है, क्योंकि हमने देखा प्रोफेशनल फ्रंट में एक गुस्सा आ रहा है, एक फ्रस्ट्रेशन हो रही है, और गाइडेंस का कार्ड कहता है बी पीस, शांत हो जाओ भाई, मत गुस्सा करो। मैं समझती हूँ कि कई बार हम गुस्से को नहीं कंटेन कर पा रहे होते हैं, लेकिन अगर हम you know physical exercise ज़्यादा करें या फिर एक बॉक्सिंग बैग, अगर जनरली आपको ज़्यादा गुस्सा आता है तो एक बॉक्सिंग बैग घर में रख लें, जब गुस्सा आए ना तो बॉक्सिंग बैग में अपना अच्छे से अपना गुस्सा निकाल दें, लोगों पे, सिचुएशंस पे ना निकालें, क्योंकि फिर देखिए वो हमारे ऊपर ही आ जाती हैं चीज़ें। तो थोड़ा सा ख्याल रखें, मतलब गुस्से को आप राइट डायरेक्शन में चैनलाइज करें। मैंने ऐसे राइट डायरेक्शन में चैनलाइज करें मतलब फिजिकल एक्सरसाइज कर लें, बॉक्सिंग बैग रख लें, या बॉक्सिंग बैग नहीं है तो आप सिंपली अपने पिल्लो पे भी अपना गुस्सा निकाल सकते हैं। तो अपने गुस्से को वेंट आउट कर दें और बहुत ही तरीके से चीज़ों को डील करें। गुस्से में कोई ऐसी बात ना करें जो आपको बाद में परेशान करे। एंड Astrology से आप लोगों के लिए कैप्रिकॉर्न का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue, indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था लिब्रास आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए स्कॉर्पियोस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द हेरोफेंट रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में या तो किसी खास चीज़ को लेकर या ओवरऑल आप ओवर रिजिड, ओवर फिक्सेटेड हो रहे हैं, एक ज़िद वाली एनर्जीज़ हैं। होता है ना कभी-कभी हम अड़ जाते हैं, या फिर पीछे आपकी ऐसी एनर्जीज़ थी और इस वीक आपको एहसास हो रहा है कि भाई ऐसी एनर्जीज़ में रहेंगे ना तो अपने गोल मकसद को नहीं अचीव कर पाएंगे, थोड़ी सी तो फ्लेक्सिबिलिटी लानी पड़ेगी। और अगर आप ऐसा सोच रहे हैं बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आप ओवर फिक्सेटेड, रिजिड किसी भी चीज़ को लेकर हो रहे हैं तो मैं आपको यही कहूँगी, जब भी, भी हम ऐसी एनर्जीज़ में होते हैं, बाकी जो बहुत सारी पॉसिबिलिटीज़ हमारे लिए अवेलेबल होती हैं, बाकी बहुत सारे ऑप्शंस हमारे पास होते हैं, ना तो हम उनको एक्सप्लोर कर पाते हैं, ना ही हम उनको समझ पाते हैं, देख पाते हैं, और फिर हम अपना ही नुकसान करते हैं। तो अगर ऐसा आपको महसूस हो रहा है, यानी कि आपको भी, आपको भी लग रहा है कि आप ओवर रिजिड फिक्सेटेड हो रहे हैं, तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी लेकर आएँ। कहते भी हैं ना कि जो पेड़ तना हुआ होता है वो किसी को छाए नहीं देता है, और जो थोड़ा सा झुका हुआ होता है वो बाकी लोगों का बा-, बाकी लोगों के बहुत काम आता है और कहीं you know उसको अप्रिशिएट भी करा जाता है, या फिर लोग उसी को ही ढूंढ भी रहे होते हैं। और इसी तरीके से जब हम भी थोड़ा सा फ्लेक्सिबल होते हैं तो बेटर तरीके से चीज़ों को समझ भी पाते हैं। दूसरी चीज़ ये कार्ड कहता है कि जो भी अथॉरिटेटिव फिगर हैं आपके प्रोफेशनल फ्रंट में, अब देखिए जिस प्रोफेशन में आप हैं उसी के हिसाब से अगर आप जॉब में हैं तो आपके बॉस हो गए या फिर जो ऑर्गेनाइजेशन के लोग हो गए, उनके साथ कुछ इश्यूज मसले रह सकते हैं। अगर आप बिजनेस में हैं तो गवर्नमेंट से रिलेटेड कोई भी अगर आपका काम है तो उससे रिलेटेड छोटे-मोटे इश्यूज मसले रह सकते हैं। ये Weekly रीडिंग है तो कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं रहेगी, बट अगेन कहूँगी छोटा-मोटा इशू मसला रह सकता है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, और ये कार्ड कहता है कि जो भी आप अपने पर्सनल फ्रंट में कर रहे हैं, चाह रहे हैं, कहीं बहुत डिवोशन डेडिकेशन के साथ एफर्ट करते हुए दिख रहे हैं। ये कार्ड हार्डवर्क की बात करता है और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि पर्सनल फ्रंट में काफ़ी आपको काम करना पड़ रहा है या फिर आप अपनी इच्छा से बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं। अब देखिए ये सब के लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगा। अगर आप हाउस वाइफ हैं तो हो सकता है कि आप घर में क्लीनिंग कर रहे हैं और बहुत you know शिद्दत के साथ, एफर्ट के साथ आप क्लीनिंग कर रहे हैं, या फिर अगर आप अपना घर बना रहे हैं, रेनोवेशन हो रही है, तो उसमें आपका बहुत एफर्ट लग रहा है, उसके लिए आप बहुत हार्ड वर्क कर रहे हैं। अगर आप मदर हैं और बच्चे की एजुकेशन पे फोकस कर रहे हैं तो हो सकता है कि आप अपने बच्चे को बहुत शिद्दत के साथ, बहुत डेडिकेशन के साथ पढ़ा रहे हैं, उसकी पढ़ाई के ऊपर बहुत फोकस कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो भी तीन सिनेरियोज मेरे माइंड में आए, मैंने आपको कहा जो भी आप कर रहे हैं, जो भी चीज़ आपके लिए अहम है, आप बहुत शिद्दत के साथ, डिवोशन, डेडिकेशन के साथ, हार्डवर्क के साथ उसको करते हुए दिख रहे हैं।
एंड यस, इसके हिसाब से अगर हम देखें तो आप काम में काफ़ी बिजी, काफ़ी ऑक्यूपाइड भी रहते हुए दिख रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए हॉक स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है let spirit be your guide. तो अगर कुछ भी आपको प्रोफेशनल पर्सनल फ्रंट में नहीं समझ में आ रहा है, होता है ना कभी-कभी हमें लगता है कि हम इस सिचुएशन में क्या करें, क्लैरिटी नहीं है, डायरेक्शनलेस फील कर रहे हैं, तो यहाँ पर हॉक स्पिरिट का कार्ड आपको यही कह रहा है कि आप अपने गाइडिंग एंजल से कनेक्ट करें और इसके लिए आपको कुछ बहुत बड़ा नहीं करना है, आपने सिर्फ एक अवेयरनेस रखनी है और जो भी हमारे स्पिरिट गाइड्स हमें मैसेजेस दे रहे होते हैं उसके लिए थोड़ा सा कॉन्शियस रहना है। अब देखिए स्पिरिट गाइड्स आपको किसी भी तरीके से मैसेजेस दे सकते हैं। कितनी बारी हम कोई सीरियल देख रहे होते हैं और कोई डायलॉग एकदम से हमारे को टच करता है और हमें लगता है कि ये हमारे सवाल का जवाब है, तो आप उस टाइम पे ये अवेयरनेस रखें कि ये स्पिरिट गाइड आपको मैसेज दे रहे हैं। अगर आपको लग रहा है कि हाँ भाई ये आपके सवाल का जवाब है। और कभी-कभी हम किसी बैनर पे कुछ पढ़ते हैं और हमें लगता है कि you know शायद हमें उस चीज़ का आंसर मिल गया जो हमें बहुत परेशान कर रही थी। तो इस तरीके से जब आप स्पिरिट गाइड्स के मैसेजेस के लिए थोड़ी सी अवेयरनेस रखेंगे तो आप देखेंगे कि आपके जो एंजल्स हैं वो आपसे कनेक्ट करना चाहते हैं, आपको मैसेजेस देना चाहते हैं और आप उन मैसेजेस को रीड भी कर पाएंगे। एंड Astrology से आप लोगों के लिए विस्ता का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of orange and yellow इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डेज आप लोगों के लिए होंगे थर्सडे एंड संडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए सजिटेरियस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है king of pentacles reverse. Pentacles tarot में कहीं मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों को रिप्रेजेंट करते हैं और इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड जो एक स्टेबिलिटी आती है, सिक्योरिटी आती है, उसको भी रिप्रेजेंट करते हैं। क्योंकि आप लोगों के लिए इस वीक के लिए कार्ड रिवर्स है तो इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड छोटे-मोटे इश्यूज, छोटे-मोटे मसले रह सकते हैं। देखिए मैंने बहुत ज़ोर देकर कहा छोटे-मोटे इश्यूज, छोटे-मोटे मसले, क्योंकि ये Weekly रीडिंग है। Weekly रीडिंग में कोई बड़ी, बहुत बड़ी चीज़ें नहीं होती हैं और ये है भी एक पॉजिटिव कार्ड, क्योंकि रिवर्स है तो जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड, यानी कि मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड इश्यूज़ होते हैं, वही ये कार्ड रिप्रेजेंट कर रहा है। तो एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं आपको बताऊं, जैसे प्रोफेशनल फ्रंट के लिए ये कार्ड है तो you know payment आपकी डिले हो गई, या फिर जितना प्रॉफिट आप एक्सपेक्ट कर रहे थे वो आपको नहीं हो रहा है, या किसी ने आपसे उधार लिया, आप सोच रहे थे कि भाई इस वीक वो वापस कर देंगे, वो वापस नहीं कर रहे हैं, या अगर आपको कहीं इन्वेस्ट करना है तो मनी थोड़ा सा शॉर्ट पड़ रहा है। तो जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने आपको कहा।
इसी तरीके से मनी, पैसे को लेकर छोटे मोटे इश्यूज रह सकते हैं और इसी से ही रिलेटेड वो एक स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी आप नहीं महसूस करते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे किंग का कार्ड है तो कुछ के लिए हो सकता है कोई मेल फिगर या फिर फीमेल भी हो सकती हैं जिसकी जिनकी मैस्कुलिन एनर्जीज हैं, उनकी तरफ से भी कुछ इश्यूज मसले रह रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए सेवन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड देखिए जहां एक तरफ छोटे मोटे प्रॉब्लम्स, इश्यूज की बात करता है, मसलों की बात करता है, वहीं दूसरी तरफ ये कार्ड कहीं विक्ट्री, सक्सेस की भी बात करता है। तो इस कार्ड का मैसेज यही होता है कि जो भी इश्यूज, मसले हैं, अगर आपने अपफ्रंट होके उनको फेस किया, आपने will power, determination रखी, आप घबराए नहीं, आपने बहुत बोल्डली, करेजियसली हर चीज़ को फेस किया, तो डेफिनेटली आपको सक्सेस मिलेगी। लेकिन थोड़ा सा भी अगर आप डर गए, थोड़ा सा भी आप घबरा गए, थोड़ा सा भी आपने गिव अप किया, तो फिर जो आप चाह रहे हैं उसको आप नहीं अचीव कर पाएंगे। तो नटशेल में पर्सनल फ्रंट में आप लोगों के लिए दिख रहा है कि जो भी आप कर रहे हैं, जो भी आप चाह रहे हैं, उसके लिए एक ईजी गोइंग आपको नहीं मिलती हुई दिख रही है, यानी कि बहुत आसानी से, बहुत स्मूथली आप उस चीज़ को नहीं पा पाएंगे, उस चीज़ को नहीं अचीव कर पाएंगे, क्योंकि छोटे मोटे अगेन उसी से ही रिलेटेड इश्यूज, मसले रहेंगे। लेकिन अगर आपने will power, determination के साथ चीज़ों को डील किया, करेजियसली उसके लिए एक्स्ट्रा एफर्ट लिया, एक्स्ट्रा इनिशिएटिव लिया, हार्ड वर्क किया, तो डेफिनेटली आपको सक्सेस मिलेगी, उस चीज़ को आप अचीव कर पाएंगे। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस है आप लोगों के लिए माउस स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है tend to the smaller things. तो बहुत क्लियर मैसेज है कि जो छोटी छोटी चीज़ें होती हैं ना, उनको ना इग्नोर करें। कितनी बारी हम बड़ी चीज़ों के पीछे इतना ज़्यादा फोकस कर रहे होते हैं कि हम छोटी चीज़ों को अवॉइड करते हैं, इग्नोर करते हैं, अटेंशन नहीं देते हैं, और फिर ये छोटी छोटी चीज़ें इतनी बड़ी हो जाती हैं और हमें इतना परेशान करती हैं कि you know फिर हम बहुत परेशान होते हैं। तो यहाँ पर सिंपल सा आपके लिए यही मैसेज है, यही गाइडेंस है कि जो भी छोटी मोटी चीज़ें हैं उन पे आप बहुत ज़्यादा अटेंशन दें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए यूरेनस का कार्ड है, इसके हिसाब से all shades of blue, indigo आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था सेजिटेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैप्रिकॉर्न्स आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है नाइट ऑफ कप्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में जो भी काम आप कर रहे हैं या फिर सिचुएशन या लोगों को लेकर या कोई भी चीज़ हो सकती है, काफ़ी इमोशनल सेंटिमेंटल हो रहे हैं। होता है ना कभी-कभी छोटी-छोटी सी बातें हम दिल पे लगा लेते हैं, उनको बहुत ज़्यादा अटेंशन देते हैं, बहुत फोकस करते हैं और फिर हम खुद को ही परेशान करते हैं।
और दूसरी चीज़ देखिए, एक practical realistic attitude approach missing रहती हुई दिख रही है। अपने गोल मकसद को लेकर आप सोच तो बहुत रहे हैं, हो सकता है कि आप विजन क्रिएट कर रहे हों या फिर आप एक इमेजिनरी दुनिया में रह रहे हैं, कहीं रियलिटी से उतना टच नहीं रहता हुआ दिख रहा है। अब देखिए जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है जैसे अभी मैंने आपको बताया कि आप बहुत ज़्यादा इमेजिनरी वर्ल्ड में रह रहे हैं, यानी कि आपके गोल्स, आपका जो भी मकसद है वो बहुत अनरियलिस्टिक है। कुछ के लिए हो सकता है कि बहुत ही अमेजिंग आपका गोल है, बहुत ही अमेजिंग आपका विजन है और कहीं एक प्रैक्टिकल रियलिस्टिक स्टेप्स आप नहीं ले पा रहे हैं या फिर नहीं ले रहे हैं। और दोनों ही सिनेरियो में देखिए, जब तक आप एक कॉन्क्रीट स्टेप्स अपने गोल मकसद के लिए नहीं लेंगे तब तक जो भी हो आप उसको नहीं अचीव कर पाएंगे। आपने सुना भी होगा, vision without action is nothing. तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक आपने ज़रूर रखना है। और बहुत इमोशनल सेंटिमेंटल आप होते हुए पाएँ, खुद को होते हुए पाएँ, तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि जब भी हम ऐसी एनर्जीज़ में होते हैं हम एक प्रोफेशनल एटीट्यूड खोते हैं और फिर हम सही तरीके से डिसीजंस और चॉइसेस नहीं ले पाते हैं और ऐसे में भी हम अपना सबसे ज़्यादा नुकसान करते हैं। तो इन चीज़ों का ख्याल रखिए। पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए फोर ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि you know एक पैसिव एनर्जीज में आप रहते हुए दिख रहे हैं, यानी कि आप अपने आप को बहुत ज़्यादा चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, थोड़ा सा विड्रॉ कर रहे हैं, थोड़ा सा बैक सीट ले रहे हैं। अब यहाँ पर भी सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सब कैप्रिकॉन्स के लिए डिफर करेंगे और इनफैक्ट रीज़न भी सब कैप्रिकॉन के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी आपके पर्सनल फ्रंट में हो रहा है, कहीं जो आप चाह रहे हैं वैसा नहीं हो रहा है और ये चीज़ आपको थोड़ा सा डीमोटिवेट कर रही है। आप एक्शन इनिशिएटिव्स या तो बहुत ले चुके हैं, आपको आउटकम रिजल्ट नहीं मिला, या फिर आपको लगता है कि लेने का कोई फ़ायदा नहीं है। अगेन रीज़न कोई भी हो, आप बहुत ज़्यादा अपफ्रंट होकर चीज़ों को नहीं डील करते हुए दिख रहे हैं। आप फिर से मैं कहूँगी बहुत ज़्यादा चीज़ों में खुद को इन्वॉल्व करते हुए नहीं दिख रहे हैं। अच्छा, कुछ के लिए ना बड़ा एक जेन्युइन रीज़न भी हो सकता है, पीछे आपने बड़ा एफर्ट किया, बड़ी मेहनत करी, इस वीक आप थक गए, आपको लग रहा है भाई थोड़ा आराम तो करना बनता है, और अगर ये रीज़न है तो डेफिनेटली आराम करना बनता है, क्योंकि देखिए अगर आप बिना आराम करे कॉन्टीन्यूसली काम करते रहेंगे तो फिर बर्नआउट हो जाएंगे और जितना एक आप उस चीज़ में अपना इनपुट दे सकते हैं या फिर हंड्रेड परसेंट आप नहीं अपना एफर्ट कर पाएंगे। तो यहाँ पे देखिए फिर से मैं कहूँगी कि रीज़न क्या है जिसकी वजह से आप बैक सीट लिए हुए हैं, आप विड्रॉ कर रहे हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर वैलिड रीज़न है तो बहुत अच्छी बात है, आराम करें, चिल करें, बहुत ज़रूरी होता है। लेकिन आपको लगे कि भाई आप खाम खा लेज़ी हो रहे हैं या फिर एक लेथार्जिक सी एनर्जीज़ हैं या किसी भी रीज़न की वजह से डीमोटिवेटेड हो रहे हैं, फील कर रहे हैं, तो कॉन्शियस एफर्ट करके ज़रूर खुद को इस एनर्जीज़ में से बाहर निकालें। कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर करें जिससे कि एक एंथुजियाज़म आए, एक्साइटमेंट आए, आप अपने गोल मकसद के लिए मोटिवेटेड फील करें।
एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस है आप लोगों के लिए स्पाइडर स्प्रेड का कार्ड है और ये कार्ड कहता है मेक your dreams real. तो देखिए ये किसी भी फ्रंट के लिए हो सकता है, लेकिन प्रोफेशनल के लिए ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। और मैंने अभी आपको कहा भी कि प्रोफेशनल फ्रंट में हो सकता है कि आप एक ड्रीमी वर्ल्ड में हैं या फिर बहुत ज़्यादा इमेजिनरी वर्ल्ड में हैं या ख्वाब देख रहे हैं, लेकिन कहीं कॉन्क्रीट रियलिस्टिक स्टेप्स मिसिंग रहते हुए दिख रहे हैं। और यहाँ पे देखिए ये कार्ड आपको फिर से रिमाइंड कर रहा है कि जो भी आपके ख्वाब हैं, जो भी आपका विजन है, वो बहुत ज़बरदस्त है। बस अब आप फोकस करें कि कैसे आप इसको रियलिटी में कन्वर्ट करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए मरकुरी ग्रह का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए एक्वेरियस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है the star. और ये कार्ड कहता है कि स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में अगर पीछे आप बहुत ज़्यादा किसी चीज़ को लेकर नाउमीद हो रहे थे या फिर डायरेक्शनलेस फील कर रहे थे, कंफ्यूजन थी, समझ में नहीं आ रहा था कि हम क्या करें इस सिचुएशन में, तो इस वीक एक क्लैरिटी आती हुई दिख रही है। और अदरवाइज भी देखिए, अगर आप डायरेक्शनलेस नहीं भी फील कर रहे थे तो इस वीक जो भी आप कर रहे हैं ना, बहुत ज़बरदस्त एक क्लैरिटी रहती हुई दिख रही है, एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड रहता हुआ दिख रहा है और बहुत ही एक you know इसी पॉजिटिविटी के साथ आप चीज़ों को डील कर रहे हैं। एक ट्रांसपेरेंसी आप मेंटेन करते हुए दिख रहे हैं, यानी कि आपको ऐसा इस वीक लग सकता है कि अपने कोवर्कर्स, कुलीग से आपको कुछ भी हाइड नहीं करना है, जो भी आपके मन में है या फिर जो भी आप कर रहे हैं, आप बहुत ही अगेन मैं कहूँगी ट्रांसपेरेंसी के साथ अपने कोवर्कर्स के साथ शेयर करते हुए दिख रहे हैं। इनफैक्ट बहुत एक गिविंग एनर्जीज आपकी रहती हुई दिख रही हैं, बहुत ही समझदारी, बहुत ही विजडम के साथ भी आप चीज़ों को कर रहे हैं। ओवरऑल देखिए ये वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। अगर आप स्टार के लिटरल मीनिंग को देखें तो कहीं एक you know वाकई में स्टार बनने की बात करता है, यानी कि सेलिब्रिटी वाली एनर्जीज को रिप्रेजेंट करता है। अब मैं ये नहीं कहूँगी कि आप सभी लोग इस वीक एक सेलिब्रिटी रहेंगे, लेकिन अगर आप देखें तो सेलिब्रिटी को बहुत अप्रिसिएशन मिलता है, रिकग्निशन मिलता है, बहुत you know लोग उनको फॉलो करते हैं। तो इस तरीके की एनर्जीज आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह सकती हैं इस वीक के लिए, जहाँ पे आपको एक अप्रिसिएशन, रिकग्निशन मिल रहा है, जो भी आप कर रहे हैं लोग बहुत उसको एक्नॉलेज कर रहे हैं और कहीं you know आपकी बातों को भी फॉलो कर रहे हैं। तो इस तरीके की भी एनर्जीज रह सकती हैं। फिर से कहूँगी ओवरऑल ये वीक अच्छा जाता हुआ दिख रहा है।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए डेथ रिवर्स का कार्ड है। अब डेथ के कार्ड को देखकर ना नॉर्मली सब लोग डर जाते हैं, ओ my God पता नहीं अब क्या होने वाला है। Death in tarot simply means ending and beginning, लेकिन इसमें क्या होता है ना कि हम चीज़ों को let go नहीं कर पाते हैं। और अगर आप देखें ना, ending beginning is a part and parcel of life. अगर ये एंडिंग बिगनिंग नहीं होगी ना तो लाइफ बड़ी स्टैगनेंट हो जाएगी, चीज़ें बड़ी मोनोटनस और बोरिंग हो जाएंगी। आप देखें बचपन में जो शूज़ आप पहनते थे वो आज अगर आप ज़बरदस्ती पहनने की कोशिश करेंगे तो आप पहली बात तो आप पहन ही नहीं पाएंगे, आपको आएंगे ही नहीं। अगर किसी तरीके से आपने अपना पैर उसमें अटका भी लिया तो भी आपका पैर कितना दर्द करेगा अगर उसको पहनकर आप चलेंगे। तो life is all about holding on and letting go. कुछ चीज़ें हमें let go करनी ही करनी है, हमें आगे बढ़ना है और कुछ चीज़ों को हमने थोड़ा सा होल्ड ऑन करना है। और ये अगर हम समझ जाएं कि हमें किस टाइम पे क्या let go करना है और क्या होल्ड ऑन करना है, ट्रस्ट मी हमारी ज़िंदगी आसान हो जाए। और इस वीक इसी की एक जद्दोजहद आपके पर्सनल फ्रंट में रह सकती है। कहीं डीपर लेवल के लिए आपको पता है कि कुछ चीज़ों को आपको let go करना है, आप नहीं कर पा रहे हैं और उसी से रिलेटेड जो एक परेशानी होती है या एंक्शियस एनर्जीज होती हैं या हम नहीं अच्छा फील कर रहे होते हैं, वही इस वीक रहता हुआ दिख रहा है। लेकिन अगर आप जो चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही हैं उनको एक एक्सेप्टेंस ला के let go कर दें, जो नई चीज़ें आने के लिए रेडी हैं उनको welcome करें, तो ये वीक आपका बहुत अमेजिंग जाएगा। लेकिन हम ऐसा नॉर्मली कर नहीं पाते हैं और इसीलिए हम परेशान होते हैं और इसीलिए डेथ के कार्ड से लोग डरते भी हैं। तो मैंने आपको बहुत क्लियरली बता दिया कि लेटिंग गो वाली एनर्जीज में रहेंगे, हफ्ता अच्छा जाएगा। और अगर बहुत क्लिंगी हुए, बहुत एक अटैच्ड, अ, कुछ चीज़ों से लेकर हुए जिनको let go करने की ज़रूरत है, तो फिर परेशान होंगे। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए टर्की स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है give with gratitude and grace. Most of the times क्या होता है जब हम किसी के लिए कुछ कर रहे होते हैं, गिव का मतलब यहाँ पर हम किसी को कुछ या तो you know materialistic चीज़ दे रहे हैं या फिर हम, अ, उनको हेल्प कर रहे हैं किसी लाइफ के एरिया में या हम उनके लिए कुछ भी कर रहे हैं। एक ना गुरूर आ जाता है, मैंने उसके लिए ये किया, मेरी वजह से ये हुआ, मैं नहीं होता या मैं नहीं होती तो वो नहीं कर सकते थे। और ये जो मैं होती है ना, यही ईगो लेकर आती है और इसी की वजह से रिश्ते ख़राब होते हैं। एक्चुअली में करने वाला तो ऊपर वाला है, लेकिन हम उस चीज़ को समझ नहीं पाते हैं और जब हम खुद का, खुद का मतलब अपना क्रेडिट लेना शुरू कर देते हैं ना, तब फिर इश्यूज और मसले होने शुरू हो जाते हैं। तो यहाँ पे ये कार्ड बहुत ही क्लियरली आपको मैसेज दे रहा है, अगर आप किसी के लिए कुछ कर रहे हैं तो बहुत ही एक थैंकफुल वाली एनर्जीज में करें, बहुत ग्रेसफुली करें, ईगो ना रखें, मैं ना रखें और you know ऐसा करेंगे तो ये वीक आपका बेहतर जाएगा, नहीं करेंगे तो इस टाइम हो सकता है आप ना देख पाएँ, लेकिन आगे चल के थोड़ा सा इश्यूज मसले रह सकते हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए प्लूटो का कार्ड है, इसके हिसाब से all shades of yellow and orange आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डेज आप लोगों के लिए होंगे संडे एंड थर्सडे। तो ये था एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए पाइसेस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है फाइव ऑफ सोर्ड्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में एक अनफेयर एनर्जीज आप महसूस कर सकते हैं। आपको ऐसे लग सकता है कि भाई जो भी हो रहा है ना आप डिज़र्व नहीं करते हैं, ऐसा आपके साथ नहीं होना चाहिए। किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से एक इनजस्टिस आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए इसका मतलब ये नहीं है कि मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड आपका कोई बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है। इक्का दुक्का लोगों के लिए ऐसा हो सकता है, बट ओवरऑल के लिए देखिए किसी भी लेवल पे एक अनफेयर एनर्जीज रह सकती हैं। होता है ना कभी-कभी हम किसी अपने लव्ड वन या फिर कुलीग कोवर्कर की बात करूंगी क्योंकि ये प्रोफेशनल फ्रंट के लिए है, बहुत आउट ऑफ the way जाके करते हैं और हमारी बड़ी एक एक्सपेक्टेशंस उनसे होनी शुरू हो जाती हैं। हमें ऐसा लगता है कि जब हमें ज़रूरत पड़ेगी ना वो बहुत एंथुजियास्टिकली हमारी हेल्प करेंगे या हमारे लिए खड़े रहेंगे, और जब उनकी तरफ से ऐसा नहीं होता है हम हर्ट हो जाते हैं। या फिर जब ऑफिस में पॉलिटिक्स चल रही होती है, लोग बिना बात के हमारे बारे में गलत बोल रहे होते हैं, तब भी हम हर्ट हो जाते हैं। तो देखिए इस तरीके की एनर्जीज आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह सकती हैं। जो भी दो सिनेरियोज मेरे माइंड में आए मैंने आपको बताया, सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगा। और कितनी बारी ये भी होता है कि जो भी हमारे पास्ट एक्सपीरियंसेस होते हैं उसके बेसिस पे जो करंट हो रहा होता है हम ऐसा एज्यूम करने लगते हैं कि हमारे साथ गलत हो रहा है। इस सिनेरियो में ज़रूर आप थोड़ा सा अपने आप को चेक करें कि कहीं ऐसा तो नहीं आप खाम खाई ऐसा समझ रहे हैं या सोच रहे हैं। और देखिए एक चीज़ का आपको खास इस वीक ख्याल रखना है कि जो भी सेल्फ टॉक आपके मन में चल रही है ना उसको आपने ऑब्जर्व करना है, क्योंकि देखिए जब भी, भी ऐसी एनर्जीज होती हैं ना मोस्ट ऑफ द टाइम्स, या मैं कहूँगी ऑल द टाइम, हमारे मन में बहुत एक नेगेटिव सेल्फ टॉक होनी शुरू हो जाती है और हम बहुत एक नेगेटिव स्टोरीज लोगों के बारे में, सिचुएशन के बारे में अपने मन में बनाना शुरू कर देते हैं। अगर हम इसको चेक करके करेक्ट नहीं करते हैं तो इन्हीं एनर्जीज़ में हम बहुत डीप जाते हैं और ख़ुद को हम बहुत परेशान करते हैं। और अगर हम इसको चेक करके करेक्ट करते हैं, एक भी थ-, एक भी नेगेटिव थॉट हमारे मन में आता है, हम तुरंत खुद को कहते हैं रिकॉल, कैंसिल, डिलीट, और पॉजिटिव थॉट उसकी जगह पे क्रिएट करते हैं, तो बहुत आसानी से इन एनर्जी से बाहर निकल जाते हैं और हम बेटर भी फील करते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल रखें।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए थ्री ऑफ कप्स का कार्ड है और ये कार्ड इस वीक रिवर्स है, तो कहीं देखिए सेलिब्रेशन, गेट टुगेदर, फन, मज़ा मस्ती से रिलेटेड इश्यूज, मसले रह सकते हैं। इनफैक्ट मैं कहूँगी ये चीज़ें इस वीक रह रही हैं और इसी से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज, मसले भी रह सकते हैं। अब ये सेलिब्रेशन, फन, मज़ा मस्ती, ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग सब के लिए डिफ़र करेगी। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई बड़ी सेलिब्रेशन आपकी फैमिली में या आपके लव्ड वन की फैमिली में हो रही है जिसमें आप बहुत इन्वॉल्व हो रहे हैं, आप बहुत पार्टिसिपेट कर रहे हैं। और कुछ के लिए बहुत ही छोटी मोटी सी एक गैदरिंग हो सकती है और कुछ के लिए सिंपली हो सकता है जो भी आपके क्लोज सर्कल के लोग हैं, जो भी आपके बहुत ही करीबी लव्ड वंस हैं, आप उनके साथ ज़्यादा इंटरेक्शन इंटरैक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा आपकी बातचीत हो रही है। और फिर से मैं कहूँगी क्योंकि ये कार्ड रिवर्स है तो इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड छोटा मोटा इशू भी रह सकता है। जब हम बड़ा कोई फंक्शन प्लान कर रहे होते हैं, ऑर्गेनाइज कर रहे होते हैं, तो बहुत सारी छोटी मोटी चीज़ें हमें बॉदर करती हैं, तो इस तरीके की एनर्जीज भी ये कार्ड रिप्रेजेंट करता है। या फिर जब हम अपने लव्ड वंस के साथ ज़्यादा इंटरेक्ट कर रहे होते हैं तो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो जाता है in a very healthy way at times and at times in a unhealthy way, यानी कि you know वो बुरा मान गए, हम बुरा मान गए, तो इस तरीके की चीज़ें रह सकती हैं। ओवरऑल के लिए देखिए फिर से कहूँगी फ़न, मज़ा मस्ती, ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग में आप खुद को इन्वॉल्व तो कर रहे हैं, लेकिन शायद आप उतना इन्जॉय नहीं कर रहे हैं या फिर आप जिस तरीके से करना चाहते हैं उस तरीके से नहीं खुद को इन्वॉल्व कर पा रहे हैं। तो फिर से ऐसी सी एनर्जीज इस वीक रहेंगी। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्ड है ड्रैगन फ्लाई स्पिरिट और ये कार्ड कहता है ट्रुथ ट्रांसेंड्स इल्यूजन। तो देखिए जैसे अंधेरे को सिर्फ और सिर्फ लाइट ही गायब कर सकती है, ऐसे ही जितना हम ट्रुथफुली, जितना हम सच से खुद को वाकिफ़ करते हुए चीज़ों को करते हैं, उतना हम अपने गोल मकसद को भी पाते हैं और एक सुकून, एक पीस अपनी लाइफ में लेकर आते हैं, कहीं एक क्लैरिटी लेकर आते हैं। तो किसी भी चीज़ को लेकर अगर आपको लगे आप श्योर नहीं हैं, या फिर कितनी बारी होता है हम खुद को ही नहीं एक्सेप्ट कर रहे होते हैं कि भाई ये चीज़ ठीक नहीं है, क्योंकि हमें एक फियर होता है, हमारी एक अटैचमेंट होती है। तो यहाँ पे देखिए इस कार्ड का मतलब आपके लिए यही है कि सच से खुद को वाकिफ़ करें, कहीं झूठ झूठे भ्रम में ना रहकर चीज़ों को करें। तो देखिए कोई भी बड़ा डिसीजन, कोई भी बड़ी चॉइस अगर आप ले रहे हैं, सच से खुद को वाकिफ़ करे बगैर ना लें, सच को जाने बगैर ना लें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए चिरन का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था पाइसेस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।